जी डियर स्टूडेंट, इस वक्त मैं लैब में मौजूद हूँ। आज के इस प्रैक्टिकल geotropism का अमली मुजाहरा करने के लिए जो इस प्रैक्टिकल में दरकार सामान है, सबसे पहले उसका तारफ़ आपको करवाता हूँ। ये मेरे पास भिगोए हुए यानी सोक्ड बीज है मटर के, और ये मेरे पास दो पेट्री डिशेज़ है। ये परमानेंट मार्कर है, ये कॉटन है, ये फिल्टर पेपर है, ये टेप है और ये कैंची है। ये अशिया हमें दरकार है। अब चलते हैं परफॉर्मेंस की जानिब। तो सबसे पहले हम मार्कर लेंगे। मार्कर की मदद से ये जो मेरे पास पेट्री डिश है, इसके सेंटर में मैं एक लाइन लगाऊंगा, जैसे कि अभी हमने बात की थी, और इस तरह एक और लाइन लगाएंगे जो एक दूसरे को 90 के एंगल पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है। इसके बाद हम ये जो सोक्ड बीज है, भिगोए हुए हैं, इनके जो पॉइंटेड एंड है, ये वाले पॉइंटेड एंड हैं, ये हम रखेंगे चारों कॉर्नर पे, और पॉइंटेड एंड जो होगा वो पेट्री डिश के सेंटर की तरफ होगा। ये देखिएगा, ये मैंने पहला बीज रखा है। इसी तरह ये आप देखिएगा, इसका जो पॉइंटेड एंड है ये वाला, ये आपको वाज़ेह नज़र आ रहा होगा, ये मैं रखूँगा अंदर की साइड पे, और दूसरी साइड इसकी दूसरी साइड होगी। और ये देखिएगा तीसरा ये बीज है मेरे पास, इसका जो पॉइंटेड एंड है आपको दिखाते हैं। ये देखिएगा, ये पॉइंटेड एंड है, ये मैं अंदर की तरफ सेंटर की जानिब इसको यूँ रखूँगा। इसी तरह ये चौथा जो बीज है, इसका जो पॉइंटेड एंड होगा वो भी सेंटर की तरफ रखूँगा। तो ये देखिएगा आपके सामने ये बीज है, इसका जो पॉइंटेड नोक वाला हिस्सा है वो सेंटर की जानिब होगा यूँ, ये देखिएगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, फिल्टर पेपर लेके इसके ऊपर रखूँगा, और इसके बाद मैं कॉटन लूँगा। कॉटन की मदद से ये जो साइडें बाकी बची हैं इनको फिल करूँगा यहाँ से। ये देखिए, इसको अच्छे तरीके से दबाना है। दबाने के बाद दूसरी पेट्री डिश लेके इसके ऊपर ये उल्टी रखनी है ऐसे, और उसके बाद आप देखेंगे कि seed अपनी पोजीशन पे बिल्कुल आ चुके हैं। उसके बाद टेप लेंगे और टेप की मदद से इनको हम साइडों से यूं यहाँ से सील करेंगे, ताकि seed जो है वो अपनी असल पोजीशन से आगे पीछे ना हो। ये आप देख रहे हैं इस वक्त इसके चारों कॉर्नर पे मैं टेप की मदद से सील लगा रहा हूँ। ये देखें, ये लग चुकी है। अब ये पेट्री डिश अपनी असली हालत में इसी तरह रहेंगी, और जो आपको बीज नज़र आ रहे हैं वो भी अपनी असल पोजीशन पे है। और अगर देखें तो इनके पॉइंटेड एंड ये अंदर की जानिब है, ये देख लीजिए, ये आप देख सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, इसी तरह अपरेटस को रखूँगा 2-3 दिन के लिए, और 2-3 दिन के बाद अब जब हम मुजाहरा इसका चेक करेंगे यानी ऑब्जर्वेशन चेक करेंगे तो आप देखेंगे जो पॉइंटेड एंड है यहाँ से root निकलेंगी वो सेंटर की जानिब जाएंगी, क्योंकि हमने इसको रखना है ऐसे, यानी कि एक कोई ये लेते हैं एक बेस, इसके ऊपर यहाँ पे मैं इसको यूँ एडजस्ट करता हूँ और एडजस्ट करने के बाद इसका 3 दिन के बाद हम मुशाहिदा करेंगे। तो ये सारे अपरेटस को मैं 3 दिन के लिए रखता हूँ। 3 दिन के बाद हम देखेंगे कि किस तरह जो रूट्स हैं वो geotropism का मुजाहरा करती है। तो आइए 3 दिन वेट करते हैं। जी डियर स्टूडेंट, 3 दिन के बाद अब हम दोबारा चेक करते हैं जो <clears throat> दोनों पेट्री डिशेस के अंदर हमने 4 मटर के बीज रखे थे चारों कॉर्नर के अंदर। अब देखते हैं कि उनके अंदर किस तरह geotropism हुई है और रूट्स किस तरह टुवर्ड्स the gravity यानी ज़मीन की तरफ मूव करती है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले चेक कीजिएगा, गौर से देखिएगा तो आपको ये जो ऊपर वाला ये seed नज़र आ रहा है, इसके ये देखिए root निकली है और वो नीचे की तरफ जा रही है, क्योंकि हमने इसको यूँ वर्टिकल पोजीशन में रखा था तो ये ऊपर वाला seed से जो root निकले वो नीचे की जानिब जा रही है। अब हम देखते हैं दोनों साइडों पे, अगर आप ये वाला बीज देखें तो आप देख रहे होंगे कि आपको यहाँ पे ये root नज़र आ रही है। सेम इस तरह इस साइड पे देखें तो ये थोड़ा सा बीज आपको नीचे नज़र आ रहा है और इसकी रूट्स को देखें तो ये मूव करके ऊपर से नीचे की जानिब आ रही है। ये देखिएगा, ये देखिएगा, ऐसे मूव करके नीचे आ रही है। और अब ये देखिएगा आपको वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है, हालांकि हमने इसका पॉइंटेड एंड सेंटर की तरफ किया था, लेकिन जो root है वो निकल कर वो नीचे की जानिब आ रही है। ये देखिएगा, ऐसे मूव करके नीचे की जानिब आ रही है, ये देखिएगा। तो इससे साबित होता है कि रूट्स जो है वो हमेशा geotropism के तहत ज़मीन की तरफ यानी ग्रेविटी की वजह से ज़मीन की तरफ मूव करती है। अब ये जो सील लगाई थी टेप, हमने इसको ओपन करके अंदर से देखते हैं और आप देखेंगे वाज़ेह तौर पे आपको इनकी जो रूट्स हैं वो नज़र आएंगी। ये देखिएगा, ये चारों seed इसके अंदर आगे हो गए, पीछे हैं, आपको नज़र आ रहे हैं। ये देखिएगा, ये seed देखिएगा, आपको इसकी वाज़ेह तौर पे ये seed नज़र आ रही है रूट्स, ये देखें। इसी तरह हम दूसरा बीज चेक करते हैं जो नीचे पड़ा, चारों बीज चेक करेंगे और वाज़ेह तौर पे हमें इनके रूट्स जो है वो नज़र आएंगे। ये देखिएगा, ये दूसरा है। सेम इस तरह ये तीसरा, इसको देखें आप, इसकी भी आपको यहाँ से root नज़र आ रही हैं, ये देखिएगा।
इस तरह ये चौथा बीज है, इसको अगर आप देखें तो इसके अंदर भी वाज़ेह तौर पे आपको ये रूट्स नज़र आ रहे हैं। इस तरह चारों जो सीड्स हैं उनके अंदर आपने देखा कि रूट्स ने positiveGeotropism यानी ज़मीन की तरफ हरकत को शो किया है, जिससे साबित होता है कि जर्मिनेशन के दौरान जो रूट्स होती हैं वो ज़मीन की तरफ हरकत करती हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज के इस प्रैक्टिकल की अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होगी।